मुंह में पानी आ रहा है यार आज ये क्लास और ये देखकर। हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। जैसा कि आपको पहले ही दिख गया स्क्रीन पर, ये क्या है पहले ये बताओ। ये है गुलाब जामुन, रसगुल्ला भी शायद इसी को बोलते हैं का भाई? चलो मुंह में पानी मत लाओ, अभी बाद में मिलेगा। क्वेश्चन पे आओ पहले। इसको दिखाया इसलिए गया था, ये क्वेश्चन सेकंड आप होमवर्क कर लेना, बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल था, जैसे अब तक पढ़ाया गया वैसे ही है, नहीं आएगा तो मैं बता दूंगा। अब आ गई बात भैया गुलाब वाली जामुन की। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक गुलाब जामुन में उसके आयतन का यानी वॉल्यूम का लगभग थर्टी परसेंट चीनी की चाशनी होती है। मीन्स जो गुलाब जामुन है ये लंबी वाली बेलनाकार वाली, इसके आयतन में, यानी अगर मैं इसको गुलाब जामुन मान लूं, फिलहाल इसको अगर मैं गुलाब जामुन मान लूं तो कहोगे इतनी बड़ी गुलाब जामुन तो होती नहीं है। तो इसमें जितना पानी भरा जा सकता है वो क्या होगा? इसका आयतन होगा। क्यों भाई, सही ना? इस डिब्बे में जितना पानी डाला जा सकता है, भरा जा सकता है, इसका आयतन होगा। वैसे गुलाब जामुन में अगर छेद कर दिया जाए, अंदर में खोखलू हो, तो उसमें जितना चा मतलब चीजें भरी जा सकती हैं उसका थर्टी परसेंट क्या है, चाशनी होती है, मतलब चीनी का सीढ़ा होता है। चाशनी का मतलब ये होता है चीनी का सीढ़ा, ठीक है, समझ गए ना? चाशनी का मतलब समझ रहे हो? कह रहा है कि आगे पैंतालीस गुलाब जामुन एक बेलन के आकार का है, फोर्टी फाइव। चाशनी भी देख लो, ये चाशनी है, ये मुरब्बा की चाशनी है, फिलहाल गुलाब जामुन की नहीं है, लेकिन ये भी क्या है, सीढ़ा ही है, एकदम रियल वाला मुरब्बा खत्म हो गया है, समझ रहे हो ना? तो ये है चाशनी। कह रहा है कि टोटल गुलाब जामुन का जो वॉल्यूम है उसका थर्टी परसेंट क्या है, चाशनी है। तो आगे बोल रहा है कि यदि पैंतालीस गुलाब जामुन एक बेलन के आकार की है, बेलन का आकार वही जो अभी गुलाब जामुन में दिखाया था, गोली वाली भी एक गुलाब जामुन होती है, है ना? तो बेलनाकार है जिसके दोनों सिरे अर्ध गोलों के आकार के हैं तथा इसकी ऊंचाई पांच सेंटीमीटर है और व्यास टू पॉइंट एट सेंटीमीटर है। तो बताना क्या है, पूछा क्या है? देखो क्वेश्चन पूरा नहीं है क्या इसमें? अभी और आगे भी होगा, बताता हूं। देखिए बच्चों क्वेश्चन थोड़ा गलत है, आप समझ लीजिए, सब कुछ सही है, बस इसमें पूछा क्या गया है ऐसा नहीं लिखा ना इन्होंने। इसमें यही पूछा गया है कि पैंतालीस गुलाब जामुन में फिर कितनी चाशनी होगी, पैंतालीस गुलाब जामुन में कितनी चाशनी होगी यदि आ, कुल गुलाब जामुन का जो आयतन है उसका तीस परसेंट चाशनी है, बाकी परसेंट मटेरियल है उसमें जो डाला गया है, खोया वगैरह <clears throat> चीनी वगैरह, मतलब और भी चीजें जो भी चीजें, ठीक है। सिंपल है, लिखिए। पहले गुलाब जामुन बनाओ भाई, आओ एक छोटी सी गुलाब जामुन बनाते हैं, बहुत बड़ी नहीं बनाना, नहीं खत्म नहीं होगी, शाम का टाइम है, खाना भी पड़ेगा। तो ये क्या है, गुलाब जामुन है। ये गुलाब की जामुन बहुत छोटी ही होनी चाहिए, ज्यादा बड़ी नहीं। गुलाब जामुन ही लग रही ना, कुछ और लग रहा है ये, हाँ? अब देखो समझो, मुँह में पानी आ रहा ना थोड़ा थोड़ा अभी जाने दो। चलो। बट ये थोड़ा सा कम मज़ेदार लग रही है, ऐसे लंबा लंबा नहीं सही है। इधर को बना लो चाचा लोग, इधर को बना लो इसे। थोड़ा छोटा भी कर लो। ये गुलाब जामुन है, ओके? आ, कह रहा है इसका जो लंबाई उम्बाई दिया है पाँच सेंटीमीटर है हम्म? लंबाई पाँच है, यानी टोटल ये क्या है, पाँच सेंटीमीटर है। इसमें देखो ये इतना जो भाग है वो बेलनाकार है, अर्धगोले का आकार का है, उसमें पूछ रहा है, कह रहा है ना हम्म? जिसका व्यास 2.8 है, यानी ये चीज़ जो है ये लाइन 2.8 है, ये जो है क्या 2.8 है। तो भैया इसकी रेडियस क्या होगी बाबू ये? ये रेडियस इधर का या इधर का 1.4 होगा ना? यहाँ लाइन खींच के साइड में लाके दिखा दो, ये 1.4 होगा, क्या है? रेडियस। भाई सीधी सी बात है, अगर इसका व्यास ये 2.8 है तो इसका आधा रेडियस होगा ना इसका, अर्धगोले का, तो 1.4 होगा ना? किसी को कोई डाउट नहीं ना? तीस परसेंट कह रहा क्या है, चाशनी है। चलो इसका हल कर लो, सोल्यूशन लिखो, हल लिखो, फटाफट लिखो जल्दी से, जो जो दिया लिखो, दिया है जो दिया है लिख लो फटाफट, बस यही दिया है, इसमें रेडियस दिया है क्योंकि व्यास दिया, व्यास का आधा रेडियस हो जाएगा। गुलाब जामुन की लंबाई दी गई है, और अब पूरी गुलाब जामुन का पहले तो आप निकालोगे क्या, आयतन। जब पूरी गुलाब जामुन का आयतन निकलेगा तो उसका तीस परसेंट हम समझ जाओगे कि क्या कैसे करना है, ठीक है? समझ लो पहले पहले एक गुलाब जामुन की बात हो रही है, हमें टोटल पैंतालीस का निकालना है। तो पहले समझो, एक गुलाब जामुन के लिए क्या करोगे बाबू, पहले एक गुलाब जामुन का आप निकालोगे क्या भाई, गुलाब जामुन का मतलब ये बीच वाला भाग क्या है, एक बेलनाकार है कि नहीं? बेलनाकार है ना, बोलो है कि नहीं? तो पहले बेलन का एक सूत्र लगा दोगे और दोनों तरफ़ ये जो है अर्धगोले के आकार का है तो दो आपका अर्धगोले का सूत्र हो जाएगा। हम्म, दो अर्धगोले का आयतन और ये बेलन का आयतन, क्यों सही ना? तो चलो क्वेश्चन हटाता हूं, लिखो। पूरी गुलाब जामुन का आयतन बराबर, पूरी गुलाब जामुन का आयतन बराबर बेलनाकार भाग का आयतन प्लस दो अर्धगोलों का आयतन। इंग्लिश वाले लिख लेंगे, total volume of gulab jamun equal volume of cylinder plus volume of two hemisphere. चलो फटाफट लगा दो, देखो लिखने वाली बातें जल्दी जल्दी लिख लिया करिए जिससे टाइम ना लगे और सिर्फ काम करना रहे। हाँ, तो बेलनाकार भाग का आयतन जो सिलेंडर आकार का है उसका क्या होगा आयतन, पाई आर स्क्वायर एच, भाई सिलेंडर का वॉल्यूम यही होता है ना, प्लस टू अर्धगोलों, दो अर्धगोला है, एक अर्धगोले का जो वॉल्यूम होता है two pi two upon three pi r square ऐसे कुछ होता है, two upon three pi r cube होता है। तो अगर पूरे पूरे गोले का निकालें, भाई दो अर्धगोला है एक मिल जाएगा बन जाएगा ना, तो गोले का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यूब लगा दो फिर, चार बटा तीन पाई आर क्यूब, क्योंकि दो अर्ध गोले हैं। बस मान रख दीजिए, हो गया काम खत्म। लेकिन एक चीज और समझिए, अगर ऐसे आप करोगे तो आपको एक का मिलेगा जो मिलेगा, फिर 45 का निकालना पड़ेगा, फिर उसका 30% करना पड़ेगा। आप एक काम करो, मैं एक लीर एक फार्मूला बता देता हूँ मास्टर वाला, ये तो एक का हो गया। इसमें क्या करो ना बाबुआ, इसमें 45 से आप गुणा कर दो। क्यों इसमें 45 से गुणा इसलिए कर दो क्योंकि हमें 45 का निकालना है टोटल, इसको बंद करके, ठीक है। और फिर इसका 30 परसेंट, तीस परसेंट मतलब तीस बटा सौ, ये पूरा कर लो जिससे एक ही बार में सब आ जाए। नहीं तो एक का निकालोगे फिर 45 का निकालोगे फिर 30 परसेंट करोगे, काफी अलग अलग करना पड़ेगा। चलो सारे मान रख देते हैं। आ, देखो क्या क्या मान दिए गए हैं। पहले तो आप एक काम करो, इसमें कुछ कॉमन कर लो, इसमें पाई आर स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, तो इसमें बाबू एच बचेगा plus four upon three R बचेगा। क्यों भाई, यही तो बचेगा, कुछ और बचेगा? हम्म, इंटू ये फोर्टी फाइव इंटू आपका थ्री अपान टेन बचेगा, क्योंकि एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। सभी हल कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं ना? जल्दी लिखते चलो, फटाफट स्क्रीनशॉट लेते चलो, टेंशन मत लो, जल्दी करो। देखिए, रखेंगे एक चीज आपको और भी समझना है, वो क्या है, थोड़ा सा ध्यान देना आप लोग, बस थोड़ा सा। देखो बाबू, ये टोटल जो गुलाब जामुन थी वो पाँच सेंटीमीटर लंबी थी, ये तो ठीक है। अब इसका रेडियस 1.4 था ना, तो यानी ये भी 1.4 है। तो यहाँ पे ध्यान देना, इधर साइड ये क्या है, यहाँ से इतना 1.4 है ना, इधर भी 1.4 ही होगा इतना, बोलो है ना। लेकिन टोटल पाँच थी ना, तो ये दोनों जुड़ेगा 2.8 आ जाएगा। क्या आएगा 2.8। तो 2.8 से ये घटा लोगे बाबू पाँच, तो आपका ये इतनी दूरी का, इतनी दूरी का 2.2 आएगा कि नहीं बोलो, आएगा ना। मैं इसको समझने के लिए लिखा था, मिटा देता हूं अब इसको देखो, ये इतना दूरी का, बोलो ये 2.2 आएगा ना। यही तो आपका बेलनाकार भाग का ऊंचाई होगा एक प्रकार से, एच का मान होगा ना। हाँ तो चलो मान रखो फटाफट, ये बाईस बटा सात इंटू आर, आर मतलब रेडियस 1.4 था ना आर, कुछ और था, वही है ना, रखो 1.4 स्क्वायर है तो 1.4 दो दाग गुणा हो जाएगा, इंटू एच का मान 2.2, अभी जो मैंने रखा वही, ओके। और क्या है फिर plus four upon three into one point four, bracket बंद, इंटू फोर्टी फाइव और इंटू थ्री अपान टेन। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, जल्दी लिखो, ऊपर मिटाता हूँ, इधर साइड में मिटा के लिखूंगा, नहीं तो इधर ही लिख देता हूँ, इसको बना रहने दो। चलो जल्दी स्क्रीनशॉट लो फट से, बहुत जल्दी करो, फास्ट करो जल्दी।
चलिए सारे मान ले चल के ऊपर रखिए, फटाफट ले चलिए, इनको पकड़ ले चलिए, पकड़ ले चलिए। चलिए देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, इनको काट सकते हैं, सात दूना चौदह, जीरो पॉइंट टू आएगा। देखो बाबू इसका गुणा करोगे तो चौदह दूना अट्ठाईस होगा, अट्ठाईस में दो अंक पर दशमलव लग जाएगा ना, हम्म। लेकिन अभी एक काम करो, आप इनका गुणा ना करो, तो क्या करोगे फिर, देखो मैं बताता हूँ, आप इनका गुणा इसमें कर दो तो बाईस दूना चौवालीस, बाईस दूना चौवालीस ना, चौवालीस में क्या करोगे, वन डिजिट पे पॉइंट लगा दोगे बाबू, तो यहाँ पे आ जाओ, फाइनल में ये फोर पॉइंट फोर हो जाएगा, हम्म, फोर पॉइंट फोर हो जाएगा, और ये आपका वन पॉइंट फोर बगल में इसमें मल्टीपल में आ जाएगा, इसमें कुछ नहीं करना है, ब्रेकट में आ जाओ, इसको देखो चौदह से इसमें गुणा कर दो, चौदह चौका छप्पन हो जाएगा, हाँ, तो ये आपका हो जाएगा टू पॉइंट टू जैसे वैसे ही रहेगा, प्लस ये five point six upon three, okay, और इंटू आपका ये फोर्टी फाइव अपान थ्री जो है इसको गुणा कर लो, इसमें कुछ होगा नहीं, कि रहने दें अभी, अभी रहने दो चाहे तो, forty five into three upon ten. चलो बात पक्की। अब क्या करोगे, अब देखो इनको तिरछा गुणा करो तुम, इनको हल करो, इतना भिन्न तो हल कर लेते हो ना, हम्म भाई इसका गुणा करोगे तीन दूना छह, तीन दूना छह, छह दशमलव छह हो जाएगा, और ये धन पांच दशमलव छह अपान तीन कर लोगे ना, जोड़ोगे तो बारह दशमलव दो आएगा बटा तीन, करके देखो। अब इतना तो आप लोग करोगे क्योंकि कक्षा नौ में पहुंचे हो, कैलकुलेशन करना पड़ेगा बेटा। तो ये आपका हो जाएगा बारह दशमलव छः छः बारह, बारह दशमलव दो बटा तीन, ये पैंतालीस गुणा तीन बटा दस। क्यों भाई यही होगा ना, मार्कर में इंक डाल देता हूँ, बता देना अगर इसमें कुछ और आएगा कैलकुलेशन में। इनको दोनों जोड़ लो ब्रैकेट वाला, कर लोगे ना। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो अब यहाँ पे समझना है, थोड़ा सा समझना है। देखो बाबू ये तीन था तो आपका ये तीन से ये तीन कट जाएगा, सिंपल में बचेगा क्या, ये फोर पॉइंट फोर, इनको तो तुम गुणा कर सकते हो, कर लो। चौदह चौका छप्पन के छह हासिल आया पाँच, और चौदह एक कम चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, नहीं, चौदह चौका छप्पन के छह हासिल पाँच, चौदह चौका छप्पन पाँच इकसठ, और दो अंक पर दशमलव हो जाएगा तो छः दशमलव वन छः आएगा ना। आ, इसे थोड़ा सही से लिख दो तो इतना आएगा, ओके। और ये आपका बाबू ट्वेल्व पॉइंट टू बच रहा है ऊपर, ट्वेल्व पॉइंट टू ये कटी गया, ऊपर बच रहा है एक और, कौन बच रहा है, पैंतालीस बच रहा है, कौन बच रहा है, पैंतालीस ना, तो पैंतालीस का भी इसमें गुणा हो जाएगा, इसको अलग लाइन कर लो, इंटू पैंतालीस, नीचे दस बच रहा है, क्या बच रहा है, दस। इन सब का आप गुणा करोगे कि लगभग में आप देख लो बारह छंग बहत्तर, आंसर कह रहा था कि लगभग में लाना है, यहाँ पे एक्यूरेट आंसर नहीं आएगा, ठीक है, लगभग में आएगा, अबाउट समथिंग कुछ आएगा अप्रोक्सीमेट, ठीक है। तो इनका मल्टीपल तो आपको करना है, परीक्षा में रहोगे तो थोड़ा जल्दी रहेगी, जल्दी में क्या करोगे सुन लो, मैं बता दे रहा हूँ, सीधे सीधे नंबर का गुणा करो, बारह छंग बहत्तर, बहत्तर के लगभग में आएगा एक, हम्म, बहत्तर के लगभग में आएगा। आप इसे थोड़ा बढ़ा दो क्योंकि ये भी वन सिक्स है, ये टू है, तो मान लो चौहत्तर कर लो, सेवेंटी थ्री कर लो या सेवेंटी फोर कर लो, नहीं सेवेंटी फाइव कर लो, बहुत ज्यादा, सेवेंटी फाइव का फोर्टी फाइव से मल्टीपल कर दो, हाँ? और फिर दस से भाग कर देना टोटल। तो ये तीन सौ अड़तीस लगभग आएगा बेटा। क्या आएगा? तीन सौ अड़तीस। पूछा क्या था इसमें? क्वेश्चन में क्या था? चाशनी कितनी ना? ये पूछा था ना? क्वेश्चन दिखाओ एक बार स्क्रीन पे। चलो, तीन सौ अड़तीस कह रहा था पैंतालीस हाँ गुलाब जामुन में कितनी चाशनी होगी? क्वेश्चन देखो। इसमें क्या आएगा फिर? सेंटीमीटर क्यूब आएगा। ये बैलून निकाला गया ना? किसी को कोई डाउट नहीं ना? तो इस तरह से बच्चों आपका ये क्वेश्चन नंबर सेकंड नंबर जो है हो ही गया था, थर्ड नंबर डन हुआ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा भी कंप्लीट हुआ। किसी को कोई डाउट है बोलो। चलते चलते आपको एक बात याद दिला दें, अगर आप क्लास नाइन्थ या टेंथ में हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि आप ये बात समझ लीजिए, चाफनी किनारे करिए। बारह पच्चीस तारीख से, सॉरी एक मिनट दिखा देता हूँ। पच्चीस तारीख से बच्चों आपकी नाइन्थ और टेंथ यानी बोर्ड की सारी क्लासें इस चैनल पे होंगी। PVRstudy 3.0 पर आज ही जाके इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर आप PVRstudy 3.0 स्कूल लिख के भी सर्च कर सकते हो। तो PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर अगर 25 के बाद इस पर क्लास नहीं आएगी PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर तो बिल्कुल परेशान नहीं होना, मैं पहले बता दे रहा हूँ दस दिन पहले से। ठीक है, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you.